Hello and welcome to my YouTube channel Asset Guide. आज की इस वीडियो में हम आंसर करेंगे कमेंट का जो कि पूछी है techno F F gaming boss ने। इन्होंने ये कमेंट दो चार बार पूछ चुके हैं, तो आज मैं इसका आंसर देता हूँ फाइनली। तो यहाँ पर इन्होंने पूछा है, sir I have four accounts in OneCoin name same, यानी कि इनके चार अकाउंट हैं जिनमें इनका नाम सेम है बट ईमेल आईडी जो है वो अलग-अलग हैं। तो ये पूछ रहे हैं क्या एक्टिवेशन कराने के लिए हमें zero point zero zero one five B T C send करना है, करने से चारों अकाउंट एक्टिव हो जाएंगे या नहीं। तो देखिए zero point zero zero one B T C जो है वो ईमेल के लिए रहता है। अगर आपके चारों अकाउंट ओपन नहीं हो रहे हैं और ओपन करने पर आपको यूज़र नॉट एग्जिस्ट का एरर आ रहा है, इसका मतलब ये है कि आपका अकाउंट एक्टिव नहीं है और आपको उसे एक्टिव कराने के लिए कम सपोर्ट पर मेल करना होगा। अब अगर सपोर्ट से आपको रिप्लाई आता है कि आप ईमेल चेंज करवा लीजिए और आपको ईमेल चेंज कराने के लिए जब आप बीटीसी पेमेंट सेंड करेंगे तब आपको ये zero point zero zero one B T C fees देना होगा और जो आगे आपने zero point zero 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 five B T C है वो आपका, ये तो एक्सचेंज पर ही फीस कट जाती है। तो जब आप उसके लिए आपको क्या करना होगा, उस कंडीशन में आपको अपना एक आईडी डॉक्यूमेंट, एक एड्रेस डॉक्यूमेंट और जो आप बिटकॉइन भेजेंगे उसका प्रूफ आपको अपने ईमेल के साथ अटैच करना होगा। जैसे ही आप ये अटैच करेंगे आपको एक नया ईमेल भी सेंड करना होगा। ये सारे डॉक्यूमेंट आप एक साथ कनेक्ट करके और सपोर्ट पर भेज देंगे तो आपके जो अकाउंट हैं चारों वो आपके नए ईमेल एड्रेस पर आ जाएंगे और आपका जो है अकाउंट एक्टिव हो जाएगा। तो ये प्रोसेस है। लेकिन अगर आपने पहले ही इस टाइप की कुछ चीज़ें की होती, यानी कि जब आपसे अपडेट करने के लिए कहा गया था, तो आपका सबसे पुराना वाला जो ईमेल है, यानी कि आपका प्रीवियस सबसे पहले जो आपने ईमेल यूज़ किया था, उस ईमेल पर आपके ये अकाउंट जो हैं ट्रांसफ़र हो जाएंगे, मर्ज हो जाएंगे। ऐसा ऑफिशियल प्रोसेस है। अगर आपको ईमेल चेंज कराना है तो आपको बिटकॉइन में पेमेंट देना होगा और आपके उस ईमेल से रिलेटेड जितने भी नाम हैं या उस आपके जो केवाईसी डॉक्यूमेंट्स हैं उनसे रिलेटेड जितने भी अकाउंट हैं आपके, वो सभी आपके उस ईमेल एड्रेस पर ओपन हो जाएंगे। तो यही था एक छोटा सा प्रोसेस। आपकी बार बार ये कमेंट आ रही थी तो मैंने इसलिए आपको सेपरेटली इसके बारे में समझाया है।